Welcome to my channel. आज हम बनाने जा रहे हैं लाल मिर्च की और लहसुन की तीखी चटनी। आइए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमने ये मोटी लाल मिर्च ली है और इसको हमने टुकड़ों में काट कर और इसमें कम से कम 30-40 लहसुन की कलियाँ ली हैं। लहसुन हमें इसमें ज़्यादा लेना है और इन सबको मिक्सी के जार में डालकर हमने इसे बारीक पीस लिया है। और ये हमने मिर्ची पीसी है, इसमें हम एक नींबू का रस निचोड़ देंगे। रस हम मिक्सी में पीसते समय भी डाल सकते हैं या आप बाद में डालें, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। और इसको अच्छी तरह से हम मिक्स कर देंगे। अब इसके बाद हमने एक कढ़ाई ली है और कढ़ाई में तेल डालकर उसे गर्म किया है। और तेल गर्म होने के बाद उसमें हमने डाल दिया है थोड़ा सा जीरा। अब जीरे को हम अच्छी तरह से भून लेंगे। और जीरा भुनने के बाद जो लाल मिर्च हमने पीसी थी वो पेस्ट इसमें डालकर इसे अच्छी तरह से हम चला देंगे। ये इसमें तेल में हमने पेस्ट डाल दिया है। तेल थोड़ा हमें ज़्यादा ही रखना है। एक चमचे भर के हमने इसमें तेल डाला है क्योंकि इसको भुनने में थोड़ा तेल ज़्यादा इस्तेमाल होता है। और इसको धीमी आंच पर हम 10 से 15 मिनट तक अच्छे से भूनेंगे। इसे बराबर हमें चलाते रहना है ताकि जो है पूरी मिर्ची जो है अच्छी तरह से भुन जाए। जब ये चटनी भुन जाएगी तो ये किनारे किनारे इसके तेल आ जाएगा, तब हम समझ लेंगे कि ये हमारी चटनी बन गई है। अब इसमें हमने डाल दिया है स्वाद के अनुसार नमक और इस नमक को हम अच्छी तरह से इसमें मिक्स कर देंगे। ये चटनी खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। इसे पूड़ी के साथ, पराठे के साथ, आलू के पराठे के साथ खाओ, बहुत ही अच्छी लगती है ये टेस्टी चटनी। एक बार आप ज़रूर बनाकर देखें इसे। देखिए ये चटनी जो है वो हमारी अभी भुन रही है। अभी इसको दो से तीन मिनट हम और भूनेंगे अच्छी तरह से। ये चटनी हमारी रेडी है। देखिए इसमें तेल भी आ गया है किनारे किनारे और ये अच्छी तरह से भुन गई है। अब इसे हम अलग बाउल में निकाल लेंगे।
ये चटनी एक बार आप ज़रूर बनाकर देखिए, बहुत ही टेस्टी लगती है। मोटी मिर्च तीखी नहीं होती है। अगर आपको ये रेसिपी हमारी पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।